हेलो बच्चों, welcome back to the channel. आज हम लोग स्टार्ट करेंगे क्लास नाइन्थ का चैप्टर नंबर सिक्स Tissues. जैसा कि हम लोगों ने पिछली क्लास में पढ़ा था सेल्स के बारे में, फंडामेंटल यूनिट ऑफ लाइफ हमने कंप्लीट कर लिया था, तो वहाँ से हमें ये पता चला कि जो सेल होती है वो बेसिक यूनिट होती है लाइफ की। और मैंने उसी चैप्टर में आप लोग को ये भी बताया था कि सेल से कंबाइन होकर क्या बनते हैं, हमारे Tissues की फॉर्मेशन होती है। अब भाई हम लोगों को क्या करना है, सेल के बारे में तो हम लोगों ने सारी जानकारी ले ली, अब हमें किसके बारे में पढ़ना है, अब हमें पढ़ना है Tissues के बारे में। तो चलो आज हम लोग अपनी क्लास स्टार्ट करते हैं, ठीक है। सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं कि tissue होता है क्या, एक बार रिवाइज करा देता हूँ। ग्रुप ऑफ सेल्स, यानी कि सेल्स का वो ग्रुप जो कि दिखने में जिसका स्ट्रक्चर सिमिलर हो, फंक्शन भी सिमिलर हो और ओरिजिन भी सिमिलर हो, ठीक है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, Tissues कहते हैं। अब यहाँ पे अगर हम लोग बात करते हैं कि Tissues की स्टडी को हम लोग क्या कहते हैं, तो हिस्टोलॉजी कहा जाता है। बाई चांस हो सकता है एक नंबर का क्वेश्चन आएगा ही आप लोगों का, यानी कि एमसीक्यू क्वेश्चन आएंगे, तो एमसीक्यू क्वेश्चन में ये पूछा जा सकता है कि जो Tissues की स्टडी होती है उसको हम लोग क्या कहते हैं। यहाँ तक कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ। आगे हम लोग देखते हैं यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म जो होते हैं, लाइक अमीबा हो गया, उसके अंदर एक ही तरीके की सेल होती है जो कि सारे के सारे फंक्शन करती है, चाहे उसको खाना खाना हो, चाहे डाइजेस्ट करना हो, चाहे उसे खाने को एक्सी, एक्सक्रीट करना हो, यानी कि हर एक प्रोसेस कौन करेगा यहाँ पे, एक ही तरीके की यहाँ पे सेल मिलकर करते हैं। इसीलिए अमीबा क्या कहलाता है, यूनिसेलुलर सेल कहलाता है, क्योंकि इसका जो सेल है वो एक ही तरीके का पाया जाता है इसकी पूरी बॉडी के अंदर, जो कि इसका खाने का इंटेक करने का काम, डाइजेस्ट करने का काम, एक्सक्रीट करने का काम, सारे के सारे प्रोसेस करता है यहाँ पे, ठीक है, जितने भी बेसिक फंक्शन होते हैं। वहीं पे जो मल्टी सेलुलर होते हैं ऑर्गेनिज्म, जैसे प्लांट हो गया और अमीबा एनिमल्स हो गया, ये shows division of labour as plant tissue and animal tissue. इनके अंदर डिवीजन होता है Plant tissue और एनिमल tissue में, उसी को तो हमें एक्सप्लेन में पढ़ना है पूरे चैप्टर में। पहले हम लोग Plant tissue के बारे में पढ़ेंगे, उसके बाद हम लोग एनिमल tissue के बारे में पढ़ेंगे। अब यहाँ पे बात आती है कि Plant tissue में हमारे, देखिए हमने पढ़ा था यहाँ पे xylem phloem के बारे में पढ़ा, और ह्यूमन के अंदर भी क्या होता है, कान है तो कान के Tissues का अपना अलग काम होगा, आइज़ के Tissues का अपना अलग काम होगा, लीवर की जो Tissues है उसका मतलब लीवर जो है जिन तरीके के Tissues से मिलके बना है उनका अपना अलग काम होता है। हर एक ऑर्गन का अपना अपना स्पेसिफिक फंक्शन होता है, इसलिए तो हम लोग मल्टी सेलुलर हैं, ठीक है, यानी कि हमारी जो बॉडी के ऑर्गन्स है वो डिफरेंट डिफरेंट तरीके के सेल से मिलके बने हैं। प्लांट सेल की, Plant tissue की अगर मैं बात करूँ तो दो तरीके के होते हैं, एक होता है मेरिस्टेम tissue और एक होता है permanent tissue. सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे मेरिस्टेम के बारे में, जान लेते हैं मेरिस्टेम क्या होता है। Having the power of cell division, इसके अंदर पावर होती है सेल डिवीजन करने की। अब जाहिर सी बात है अगर सेल डिवाइड होगा तो उस केस में क्या होगा, हमारा जो भी ऑर्गेनिज्म है वो क्या करेगा, ग्रोथ करेगा। यानी कि अगर यहाँ पे प्लांट हमारा एक ऑर्गेनिज्म है तो क्या करेगा, ग्रोथ करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे प्लांट क्या करेगा, ग्रोथ। और प्लांट की ग्रोथ के लिए कौन जिम्मेदार होता है, मेरिस्टेम जिम्मेदार होता है। Found on those region of the plant which grows, और ये उसी रीजन पे पाया जाता है जहाँ पे प्लांट ग्रो करता है। अब प्लांट जो है वो तीन जगह से ग्रो करता है। एक तो प्लांट की लंबाई बढ़ेगी, यहाँ से ग्रो करेगा, दूसरा उसकी थिकनेस बढ़ेगी, यहाँ से ग्रो करेगा, ठीक है, चौथा उसकी डालियाँ जो फैलेंगी वहाँ से ग्रो करेगा। तो कितने पॉइंट हो गए, तीन पॉइंट हो गए। तीनों पॉइंट को हम लोग आगे डिस्कस करेंगे। टाइप्स ऑफ मेरिस्टेम की अगर मैं बात करूं तो एपिकल मेरिस्टेम को हम लोग सबसे पहले डिस्कस कर लेते हैं। It is present at the top growing tip of the stem and the root and increases the length. देखिए मान लीजिए कि जैसे हमारे पास ये प्लांट है और ये इसकी टिप है और ये इसकी रूट्स हैं, तो ये जो हमारा एपिकल मेरिस्टेम होता है ये कहाँ प्रेजेंट होता है, बिल्कुल टिप पे प्रेजेंट होगा या बिल्कुल रूट पे प्रेजेंट होगा। अब ध्यान से देखो, अगर मेरे पास ये मार्कर है, अगर ये रबड़ वाली, रबड़ जैसी चीज़ें मान लीजिए, है ना, अगर मैं इसको नीचे से पकड़ के खींचूँ, ऊपर से पकड़ के खींचूँ, तो क्या होगा, इसकी लेंथ बढ़ेगी। तो लेंथ बढ़ाने के लिए कौन जिम्मेदार होता है, एपिकल मेरिस्टेम जिम्मेदार होता है। और कहाँ पे प्रेजेंट होता है, या तो बिल्कुल टिप पे होगा या तो बिल्कुल रूट पे होगा। दोनों जगह से खींचता है। पानी की तलाश में जड़ें नीचे चलती चली जाती हैं और ऊपर सनलाइट की तलाश में क्या होता है, पेड़ जो है ऊपर की तरफ बढ़ने लग जाता है, जिसके कारण प्लांट की जो है वो लंबाई बढ़ती है। अब हम लोग जान लेते हैं इसमें सेकंड के बारे में। सेकंड है लेटरल मेरिस्टेम। अब ये लेटरल मेरिस्टेम क्या होता है, मैंने आप लोगों को एपिकल मेरिस्टेम तो बता दिया। लेटरल की बात करते हैं, present at the lateral side of the stem, यानी कि मान लीजिए प्लांट है, मैंने आपको कहा था ये इसका टिप है और यहाँ पे इसकी रूट्स हैं ये, ठीक है, ये सारी रूट्स हैं। तो यहाँ पे ये क्या हो जाएगा, ये लेटरल साइड हो जाएगी, यानी कि यही तना है पूरा का पूरा प्लांट का जो है ये वाला पार्ट, तो इसी को हम लोग लेटरल साइड भी बोलते हैं, ठीक है। और एंड रूट, और रूट में भी कैम्बियम में एंड इंक्रीजेज द गर्थ, और ये क्या करता है, गर्थ बढ़ाता है। गर्थ का मतलब है इस पेड़ की जो चौड़ाई है उस चौड़ाई को बढ़ाने का काम कौन करेगा, वो करेगा हमारा लेटरल मेरिस्टेम करेगा, ठीक है। अगला है आपका इंटरकैलरी मेरिस्टेम। इंटरकैलरी मेरिस्टेम क्या होता है, प्रेजेंट एट द इंटरनोड्स और बेस ऑफ द लीव्स। मान लीजिए कि यहाँ से डाली लगी हुई है, ठीक है, और इस डाली में यहाँ पे पत्ते लगे हुए हैं, यहाँ पे इस तरीके से ये पत्ते लगे हैं। अभी क्या करेगा, ये जो होता है बिल्कुल यहाँ पे नोड्स पे प्रेजेंट होता है, यानी कि पत्तियों की एंडिंग में, या फिर कि हम बोलते हैं कि बेस में बिल्कुल हमारा प्रेजेंट होता है। And increases the length between the nodes. और यहाँ पे देखिए एक पत्ती आपकी यहाँ होती है, दूसरी पत्ती यहाँ पर, तो ये जो नोड्स होते हैं बीच में, इनके बीच में डिस्टेंस बढ़ाने का काम कौन करता है, ये करता है इंटरकैलरी काम करता है, जिसकी वजह से पत्तियाँ जो है वो दूर दूर होती हैं। अगर हम लोग अब बात करें permanent tissue की, यहाँ पे हमारा वो तो हो गया, सबसे पहला वाला तो हो गया। दूसरे की अगर हम लोग बात करते हैं तो permanent tissue होता है, ठीक है। Permanent tissue में हमारे दो तरीके के होते हैं, एक होता है सिंपल परमानेंट और दूसरा होता है कॉम्प्लेक्स परमानेंट, ठीक। दो तरीके के Tissues हुए। सिंपल परमानेंट में भी अगर हम लोग डिवाइड करेंगे तो हमें चार तरीके के tissue मिलते हैं। एक होता है parenchyma, एक होता है collenchyma, एक होता है sclerenchyma और फोर्थ होता है हमारा guard cell, या फिर कि हम लोग इसे epidermal tissue भी कहते हैं। कॉम्प्लेक्स permanent tissue में अगर मैं बात करूँ तो दो तरीके के हमें पढ़ने, एक पढ़ना है xylem और दूसरा पढ़ना है phloem. हम इन सभी को एक्सप्लेन करके समझ लेते हैं कि ये क्या चीज़ है। सबसे पहले हम लोग समझेंगे parenchyma. Parenchyma क्या होता है?
प्रोवाइड सपोर्ट टू प्लांट, यानी कि प्लांट को सपोर्ट प्रोवाइड करने का काम कौन करता है, parenchyma करता है। और ये लूजली पैक्ड होते हैं and has large intercellular space, और इनके बीच में ज़्यादा गैप होता है, ठीक है। सेकंड पॉइंट है parenchyma विद क्लोरोफिल। अगर parenchyma के अंदर क्लोरोफिल प्रेजेंट है और वो फोटोसिंथेसिस भी करता है तब वो क्या कहलाता है, chlorenchyma कहलाता है। याद रखना, अगर parenchyma के अंदर क्लोरोफिल प्रेजेंट है और वो फोटोसिंथेसिस कर रहा है तब वो chlorenchyma कहलाएगा। वहीं पे थर्ड पॉइंट है हमारा विद लार्ज एयर स्पेसेस। अगर parenchyma के बीच में ज़्यादा स्पेस हो जाता है जिसके कारण बावेंसी आ जाती है, यानी कि वो पानी के ऊपर तैरने लग जाता है, तो हम लोग उसे aerenchyma कहते हैं। आपने कुछ पौधे देखे होंगे जो पानी के ऊपर तैरते रहते हैं, तो aerenchyma की वजह से होता है। नेक्स्ट पॉइंट है parenchyma stores food and water. Parenchyma के एक फंक्शन भी है, कभी पूछ लिया जाए तो parenchyma क्या करता है, फूड और वाटर स्टोर करने का भी काम करता है। सेकंड पॉइंट है आपका collenchyma के बारे में अब हम लोग जान लेते हैं। collenchyma क्या होता है, ये प्रोवाइड करता है मैकेनिकल सपोर्ट, ठीक है, मैकेनिकल सपोर्ट प्रोवाइड करेगा, यानी कि प्लांट को खड़ा रहने में मदद करेगा। Thickened at the corners, corner से प्लांट थिक किसी के कारण होते हैं। Have very little intercellular space, और इनके बीच में बहुत ही कम स्पेस होता है, यानी कि इनके सेल्स के बीच में बहुत कम स्पेस होता है। इजी बेंडिंग विदाउट ब्रेकिंग, आपने देखा होगा कई पेड़ ऐसे होते हैं चाहे कितनी भी आंधी तूफान चलती रहे वो ऐसे करके लहराते रहते हैं, लेकिन वो टूटते नहीं है, यानी कि बेंड तो आसानी से हो जाते हैं लेकिन वो ब्रेकडाउन नहीं होते। आपने सफ़ेदे का पेड़ ऐसा करके देखा होगा। थर्ड है हमारा sclerenchyma क्या होती है, makes the plant hard and stiff. ये प्लांट को हार्ड बनाने में और स्टिफ बनाने में मदद करती है। थिकेंड ड्यू टू लिग्निन, और थिक क्यों होता है, लिग्निन की वजह से। याद रखना, क्वेश्चन पूछा जा सकता है, लिग्निन की वजह से थिक होता है। एंड नो इंटरसेलुलर स्पेस, और इनके बीच में कोई भी इंटरसेलुलर स्पेस नहीं होता। और ये डेड सेल्स होती हैं, आपको कहाँ देखने को मिल सकती हैं, हस्क ऑफ कोकोनट। कोकोनट यानी कि नारियल का जो खोल होता है, आप लोग वहाँ पे इसे बड़ी आसानी से देख सकते हो, ठीक है। And the last one is guard cell and epidermal tissue. Guard cell और epidermal tissue क्या होती है, guard cell क्या करती है, प्रोटेक्शन प्रोवाइड करने का काम करती है और गैसेस को एक्सचेंजेस करने में भी काम करती है कि गैसेस कैसे कैसे एक्सचेंज होंगी, ठीक है। किडनी शेप में होती है, डाइकॉट में अगर हम बात करेंगे तो किडनी शेप में होगी और डम्बल शेप में होती है मोनोकॉट के अंदर, ठीक है। और ये स्टोमेटा के अंदर guard cell में ये प्रेजेंट होती है, ठीक है। कहाँ प्रेजेंट होती है, स्टोमेटा के अंदर, ध्यान रखना इस चीज़ का। Next is epidermal guard cell के बारे में भी जान लिया, epidermal tissue के बारे में जान लो। Epidermal tissue aids in absorption of water and mineral. Water और मिनरल को एब्जॉर्ब करने का काम यानी कि सोखने का काम कौन करता है, epidermal tissue करता है।
यहाँ पे दो पॉइंट मैं बता रहा हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। जितने भी हमारे डेजर्ट प्लांट होते हैं उसके ऊपर एक वैक्सी कोटिंग होती है, यानी कि मोम की एक परत चढ़ी होती है, वो किस मटेरियल की होती है, cutin की, पूछा जा सकता है। और ये कैसा मटेरियल होता है, वाटर प्रूफ मटेरियल होता है। और epidermal tissue के बारे में और क्या कहा गया है कि ये थिक लेयर ऑफ कॉर्क, यानी कि जो छाल होती है, कहीं आपने देखा होगा ढक्कन वक्कन जो बनते हैं ना लकड़ी के, उसका जो थिक होने का कारण है वो भी epidermal tissue के कारण होता है। और जो पेड़ की छाल जो मोटी होती है वो भी किसके कारण होता है, epidermal tissue के कारण होता है। ये बातें हो गई, ये आपका था सिंपल permanent tissue के बारे में, ठीक है। अब हम लोग बात कर लेते हैं complex permanent tissue के बारे में, ठीक है, कि complex permanent tissue हमारी कौन सी होती है। तो complex permanent tissue में हम लोग दो तरीके की पढ़ते हैं, वो हमारी एक xylem हो जाएगा, एक phloem हो जाएगा। xylem का काम क्या होता है, xylem करती है वाटर ट्रांसपोर्ट का काम। याद रखना xylem जो है वो वाटर ट्रांसपोर्ट का काम करती है और phloem जो है फासे phloem और फासे फूड, यानी कि फूड ट्रांसपोर्टेशन का काम कौन करेगा, phloem करेगी। ये चीज़ आपको ध्यान होनी चाहिए। बाकी मैं नेक्स्ट वीडियो में इस चीज़ को एक्सप्लेन कर दूंगा थोड़ा सा xylem phloem को, देन उसके बाद हम लोग पूरा एनिमल tissue जो है वो नेक्स्ट वीडियो में कंप्लीट कर लेंगे और उसी के साथ हमारा चैप्टर फिनिश हो जाएगा। अगर आप लोग चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो। वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में जरूर बताना और अच्छी लगी हो तो अपने फ्रेंड के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। All of you, thank you for watching the video.